Namaste from INDIA guys, मैं हूं Arvind and welcome back to our channel. और नमस्ते फ्रॉम इंडिया इसलिए क्योंकि आजकल मैं आया हूं इंडिया, और इंडिया में भी स्पेसिफिकली मैं अपने गांव में आया हूं जो कि है Purag, और Purag है जी Shimla में, ठीक है, कोटखाई, तहसील कोटखाई।
कोटखाई।
तो आज वीडियो पापा जी बना रहे हैं। ऐसे ये जो वीडियो है ये मेनली है, इसमें जो मेन हमारे होस्ट है वो मेरे डैड ही हैं। और ये जो है गांव में हमारा जो एक छोटा सा बगीचा है, ये उसमें बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं आफ्टर रिटायरमेंट। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आज इनका जो इनकी मेहनत है जो इन्होंने बगीचे में पिछले I think पाँच छः सालों में लगाई है वो दिखाता हूँ, और जानते हैं उनसे कि is it easy to be an orchardist in Shimla. तो चलिए देखिए इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक। तो नमस्ते पापा जी, आप तो एकदम हीरो लग रहे हो।
नमस्ते।
<laughs> अच्छा ये बताओ, तो आप अभी हम हैं, आपने जो बगीचे पे काम किया हुआ है, ठीक है, मैं किसी चीज़ पे स्टेप ना कर दूं, तो सबसे पहले बताओ कि कितने अप्रॉक्सीमेटली कितने पेड़ हैं इस बगीचे में?
ये सौ और एक सौ पच्चीस के बीच में है।
125 के बीच में है ना।
हम्म।
तो आप आफ्टर रिटायरमेंट कितने साल से इसमें लगे हो?
मैं दस साल से कम से कम।
10 साल से। तो क्या आसान काम है कि बहुत मेहनत वाला?
इट इज़ वेरी डिफिकल्ट, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत मेहनत। लेबर एंगेज करो, तौलिए कराओ, कटिंग कराओ, स्प्रे कराओ, पानी भरो, फिर खेत खुदवाओ, फिर इसमें कुछ ना कुछ बीजते रहना चाहिए।
हाँ जी, अच्छा, हाँ, अच्छा,
जैसे मैंने राजमा उगा रखे हैं दोनों खेत में, फिर डेली मेरा एक दो राउंड है कम से कम डेली लगता ही है।
अच्छा, ओके,
हम्म।
लगता है, लगता है। अच्छा, तो ये आपने जो ये अभी ये जो आपको दिख रही है ये राजमा है, है ना।
ये राजमा है,
तो इसके अलावा आप नीचे क्या क्या और उगाते हो? जैसे राजमा नहीं, जैसे राजमा होगी, फिर मटर, आलू, उल्लू।
नीचे राजमा है, आलू मटर है, नीचे आलू है, और बीन तो खैर मैं दो तीन साल से बंद कर दी, उसमें बड़ी मेहनत लगती है और लेबर बहुत चाहिए, लेबर की मेन रिक्वायरमेंट है।
हाँ जी, ओके, मेन दिक्कत है।
हाँ,
और ये सब ये ऑर्गेनिक है, पहाड़ी पहाड़ी है ना ये?
ऑर्गेनिक, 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 बिल्कुल, ये बिल्कुल ऑर्गेनिक।
ओके ओके, ठीक है जी। तो चलो सेब पे बाद में जाएंगे, पहले ये है जी एक प्लम का पेड़ है ना,
हाँ, ये ब्लैक हैमर है, ब्लैक हैमर है।
ब्लैक हैमर, ओके।
ये रेड ब्यूट था, ये सामने ये तोड़ दिया है, ये बस कुछ एक दिनों में इसको भी हम तोड़ देंगे।
अच्छा ये ये वाला ये तोड़ दिया है, अच्छा। तो एक सेकंड मैं ज़रा नज़दीक से दिखा देता हूँ इसको, और एक प्लक कर सकता हूँ, एक प्लक
हाँ हाँ है, पका हुआ तोड़ दे।
ये वाला कोई भी तोड़ देते हैं। ये लो जी प्लम के पेड़। तो ये बताओ कि प्लम उगाने आसान है कि सेब?
हाँ, सेब तो बड़ा मुश्किल है, प्लम और बादाम बड़ा इजी है, इसमें इतनी मेहनत नहीं है,
अच्छा, ओके। और पानी की आवश्यकता भी नहीं होती?
पानी की इसमें आवश्यकता नहीं है जितनी सेब को रिक्वायरमेंट है।
अच्छा, ओके। और अच्छा जी,
हाँ, सेब बहुत मॉइस्चर मांगता है, काफ़ी बारिश और बर्फ़ चाहिए इसको, नमी, जितनी नमी होगी उतना मतलब इसका ग्रोथ होगा और उतना ये बचेगा भी, सर्वाइव भी करेगा सेब का पेड़।
नमी, अच्छा जी, ओके।
प्लम और बादाम में इतनी मेहनत नहीं है, इसमें ना ज़्यादा बारिश की ज़रूरत है।
तो ये प्लम का जो है ये अपना है, तो इसका एक डब्बा कितने का बिकता है और कितना केजीज का होता है? दो ढाई किलो का?
ये दो किलो में भी भरते हैं, पाँच किलो में भी भरते हैं।
अच्छा, और क्या कॉस्ट चलती है मार्केट में?
हाँ, ये मार्केट पे डिपेंड करता है, ज़्यादा अराइवल हुई तो कम मिलते हैं, कम अराइवल है तो ज़्यादा भी दाम मिलते हैं।
तो एवरेज सौ सौ के आसपास?
सौ, डेढ़ सौ, दो सौ।
अच्छा, चलो बढ़िया है।
हाँ,
तो आप अब ना ये बताओ कि सेब का पेड़ जो है और एक बादाम का पेड़ कहाँ है, क्योंकि जनता ने बादाम नहीं देखा होगा।
बादाम लास्ट लास्ट में है
कौन सा कोई स्पेशल पेड़ आप?
नहीं स्पेशल कोई नहीं।
अच्छा ये कितने साल का है, कैसे पता लगता है?
ये चार एक साल का होगा, तीन चार साल, तीन चार साल के ही तीन चार साल के हैं ये।
चार साल का। अच्छा, और ये कब फर्स्ट टाइम फ्रूट देने लग जाता है?
हम्म। ये दस साल दस साल के बाद।
दस साल के बाद?
हाँ जैसे ये देखिए आफ्टर टेन ईयर्स ये हाँ।
अच्छा अच्छा, ये दस साल के हैं, टेन ईयर्स। और ये कौन सी है, रॉयल है?
रॉयल
अच्छा जी, रॉयल। ओके, तो रॉयल ज़्यादा चलती है यहाँ पे, है ना?
रॉयल हाँ।
अभी आजकल इटालियन और ये सब आप नहीं इस चक्कर में फंसते, क्योंकि आपने मेरे से बोला था, बोला Norway से भी लाना कुछ, बट Norway में खुद नहीं होते, वो इटली के होते हैं, वहाँ कुछ ऐसा नहीं है।
ना ना इधर हम नहीं नहीं ना नहीं।
अच्छा जी, तो चलो नीचे को चलते हैं, अब मैं रोक देता हूँ इसको।
ये दो पुराने पेड़ दिखा देता हूँ साठ साठ साल के हैं।
हाँ हाँ चलो, मैं इसको
है भैया गिल्ला है।
साठ साठ साल के।
हाँ यस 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 यस
अच्छा, तो मतलब तब आप बारह साल के थे, हैं?
बिल्कुल जब मेरे तेरे दादा ने ये लगाए थे पेड़।
अच्छा, ओके।
हाँ यस ये एक ये है एक ये है। ये कम से कम sixty years old हम्म।
अच्छा, ये sixty years old, ये देखो जी, साठ साल का पेड़,
साठ साल पुराना एक उधर
एक उस साइड है वो वाला,
और चार पांच नीचे रहते हैं।
चार पांच नीचे। अच्छा, तो ऑन एन एवरेज आप ये बताओ कि कितनी लाइफ, मतलब पीक कब आता है एक सेब के पेड़ में?
पीक दस साल के बाद दस और पंद्रह के बीच में दस बारह पंद्रह साल।
दस साल का। और कब तक रहता है वो? पैंतीस?
तो देखिए ये साठ साठ साल पुराने हैं जितना मॉइस्चर रहेगा उतनी सेब की लाइफ बढ़ेगी बीमारियां कम लगेगी।
अच्छा, ओके, हाँ जी।
ये
तो आप ये बताओ कि फिर स्प्रे स्प्रू करते हो तो ये ऑर्गेनिक सेब तो नहीं हुए फिर?
नहीं स्प्रे तो करनी पड़ती है पर मैं खाद नहीं डालता हूँ। मैंने पाँच साल से खाद बंद की है सिर्फ मैं गोबर और वो केंचुआ डालता हूँ दो चीज़ें।
अच्छा, केंचुआ खाद, ओके।
हाँ बाकी नहीं।
अच्छा, तो ये है बादाम है,
ये बादाम है ये लगे हुए हैं इसमें।
ठीक है। तो दोस्तों देखिए, आपने जो आलमंड्स हैं या ड्राई फ्रूट है एक आलमंड, आपको पता ही होगा बादाम, वो पेड़ में ऐसे लगता है। So this is how it looks like.
हम्म, ये
फिर इसको तोड़ते हैं, इसके अंदर वो गिरी बोलते हैं ना इसको, या जो सीड होता है वो होता है।
हाँ। हम्म, ये अगर मैं तोड़ना पड़ेगा ये मैंने नहीं तोड़ा ये ले जाना तुमने।
अच्छा, तो बादाम के क्या रेट चलते हैं? ये एक्सपेंसिव होता है?
बादाम के इस बारी बहुत अच्छा है बहुत अच्छे रेट हैं।
अच्छा, तो पैकिंग इसकी भी क्या दो ढाई किलो?
दो दो में भी है पाँच में भी है।
अच्छा,
हम्म, एक सौ साठ रुपये किलो।
बादाम,
हाँ इस बारी का जो रेट है।
ओके ओके, ठीक है।
हम्म,
ये मैं दो तीन वो फड़ियाँ ले जाऊंगा इसके अपने साथ।
हम्म, नहीं ये सारा तोड़ के ले जाइए शाम को।
ओके। अच्छा, यहाँ पे आपकी बीन्स ज़्यादा हो गई है ना?
हाँ रेड गोल्ड रेड गोल्ड जो लाल हो गया।
कौन सी? रेड गोल्ड, अच्छा ओके ओके। ये देखिए जी सेब। अच्छा, नीचे तो बीन्स लग चुकी है आपकी।
ये देखिए।
तो ये आप बीन्स बेचते तो नहीं है, ये तो यूज़ के लिए होती होगी है ना?
नहीं नहीं आपने सेल्फ यूज के लिए। जब पक जाएगी इसको तोड़ के फिर सुखाए इसको वो करेंगे।
सेल्फ यूज़ के लिए। ओके, अच्छा, तो इस बार आप कितनी एक्सपेक्ट कर रहे हो पेटियां सेब की?
अब exactly it is very difficult
नहीं, फिर भी अंदाज़ा।
Near about hundred near near about hundred.
साठ तो हो जाएँगी। नियर अबाउट हंड्रेड चलो बढ़िया मतलब आपका प्रोग्रेस ऊपर ही चल रही है।
हाँ।
अच्छा तो पापा अब लास्ट क्वेश्चन आपको ये है कि अभी है जून तो फिर कब तक हो जाएँगे? तो साइज़ में तो अभी बहुत छोटे लग रहे हैं।
हाँ ये एंड ऑफ़ जुलाई और first week of August.
अच्छा
It will be plucked in the month of July and और first week of August.
okay या फिर अगस्त First week of August अच्छा तो फिर आप बेचते कहाँ हो?
बेचते हैं कभी Shimla भेज देते हैं कभी यहाँ पराड़ा।
छैला राड़ा? अच्छा अच्छा।
जहाँ भी ठीक मार्केट हो वहाँ भी।
ओके ओके अब बड़ा क्वेश्चन है कि मैं कर पाऊँगा ये सब?
बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत मुश्किल है कि आसान है।
नहीं नहीं इतना मुश्किल भी नहीं है। टाइम देना पड़ता है पर। टाइम टाइम से।
शौक होना चाहिए और टाइम है।
हाँ सबसे बड़ी बात है शौक की फिर टाइम की।
हाँ जी हाँ जी। ओके
बाकी कोई काम मुश्किल नहीं होता अगर आप लगन से करो तो बाकी सब ठीक।
ओके ठीक है जी, ठीक है। चलो फिर थैंक यू आपने थोड़ा सा हमें भ्रमण कराया इसका।
ओके ये तो चालू है इधर।
अच्छा चलो वहाँ कचालू भी दिखा दो आप। कचालू और आलू भी उगाए हुए तो दोस्तों ये सब तो है, यहाँ पे तो हमें राजमा समझ, समझिए इसे। ये सब राजमा है। ये जी कचालू थोड़े थोड़े उग रहे हैं और वो है आलू है।
हम्म, हम्म, आलू हाँ।
तो ये सही है। तो आपने लेकिन यहाँ स्प्रिंकलिंग वगैरह कुछ नहीं मतलब नेचुरल रेन है जो है है ना?
नेचुरल नेचुरल रेन.
अच्छा तो पापा जी आपने तो पापा जी आपने अभी ये दिखाया कि चलो सेब होते हैं, प्लम होते हैं और बादाम होते हैं, उसके अलावा और कौन कौन सी चीज़ें हो सकती हैं?
आड़ू है नाशपाती है जो कि मैं नाशपाती है मैं दिखा सकता हूँ ये देखिए लगी हुई है।
अच्छा नाशपाती दिखाओ ज़रा। हाँ जी, ये देखिए जी, पेयर्स।
ये
अच्छा तो ये आजकल एक नई वैरायटी भी आ रही है ना, रेड वाली, ऊपर वो लगाई।
ये लगी हुई है। हाँ रेड वाली ऊपर है। हम्म।
अच्छा अच्छा इसके अलावा खुरमानी भी होती होगी।
खुरमानी ये अब इसका ऑफ़ सीज़न हो गया तो ये पेड़ है बड़े वाला ये खाली कर दिया।
अच्छा ये ये वाला। अच्छा और यहाँ पे मैंने सुना कि चेरीज भी होती है कईयों के, है?
चेरीज है पर मैंने नहीं लगा रखी उसकी देखभाल बहुत है वो तो घर के नज़दीक होनी चाहिए।
आपने नहीं लगाई। अच्छा अच्छा
हाँ उस, उसकी देखभाल बहुत है।
ओके ओके ओके, ठीक है जी, ठीक है।
हम्म।
और ये वाले हैं अपने रेड गोल्ड,
ये रेड जोन ये रेड जोन है।
रेड जून। अच्छा
हाँ it is called red zone.
तो जी ये था हमारा छोटा सा बगीचा है जिसे पहाड़ी में बोलेंगे बगीच टू। तो पापा जी की मेहनत यहाँ रंग ला रही है, वो दिख ही रहा है। तो अगर आपको भी कोई सवाल है इससे जुड़े तो आप कमेंट में डाल सकते हैं। और हमारा जो जिसे अपर Shimla एरिया बोलते हैं, यहाँ पे जनरली जो है बागवानी वो ये हो गए, जितने भी अपने फ्रूट्स हो गए, सेब हो गया, नाशपाती होगी, प्लम, आड़ू एटसेट्रा एटसेट्रा, ये उगाते हैं और खर्चा पानी इसी से चलता है मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन का यहाँ पे। और आप कह सकते हैं कि there is a changing trend, अब जनता जो है मोर सस्टेनेबिलिटी की तरफ जा रही है, जैसे कि यूरोप में बहुत ज़्यादा चलते हैं यूएन के sustainability development goals. So I think so every farmer in this area is also aligning in accordance to the these UGDs. तो चलिए होपफुली ये वीडियो अच्छा लगा होगा आपको। Please like, share and comment and that's it. Namaste from INDIA.